तेरे नैनों पे मैं हारी, तुझ पे ही जाऊं मैं वारी, तेरी आंखों में सजना मेरी दुनिया ये है सारी।
Hey guys, welcome to my YouTube channel editor Anand. तो फ्रेंड, आज के इस वीडियो में हम कुछ इस प्रकार से स्टेटस वीडियो बनाने वाले हैं, जैसा कि आप स्क्रीन पर देख चुके हो। तो फ्रेंड, अगर आप भी अपने मोबाइल फोन से कुछ इस प्रकार का स्टेटस वीडियो क्रिएट करना चाहते हो तो इस वीडियो को आपको एंड तक देखना है, ताकि आप स्टेप बाय स्टेप समझ पाएं कि वीडियो को कैसे एडिट करना है। फ्रेंड, ऐसे स्टेटस वीडियो बनाने के लिए हमें एक एप्लीकेशन चाहिए जिसका नाम है Kinemaster. तो उसका लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप वहां से जाकर आसानी से डाउनलोड कर सकते हैं। तो चलिए फ्रेंड, वीडियो को शुरू करते हैं। शुरू करने से पहले चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो, और फ्रेंड अभी तक आपने हमारे वीडियो को लाइक नहीं किया है तो लाइक जरूर कर देना। तो चलिए फ्रेंड, यहाँ से हम अपने Kinemaster एप्लीकेशन को ओपन कर लेते हैं। ओपन करने के बाद यहाँ पर हमें न्यू प्रोजेक्ट पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पर हमें सोलह पॉइंट नौ का रेशियो लेना है। लेने के बाद यहाँ पर हमें क्रिएट पर क्लिक कर देना है। अब फ्रेंड, यहाँ पर हम सबसे पहले अपने बैकग्राउंड इमेज का सिलेक्शन करेंगे। तो चलिए फ्रेंड, मैं यहाँ से अपने बैकग्राउंड इमेज का सिलेक्शन कर ले रहा हूँ। उसके बाद इसकी ड्यूरेशन को खींचकर हमें कुछ इस प्रकार से बढ़ा लेना है। देख सकते हो फ्रेंड, इसी प्रकार से आपको भी बढ़ा लेना है। उसके बाद यहाँ से हमें बैक आ जाना है और स्क्रॉल करके स्टार्टिंग पोजीशन पे आ जाना है। अब फ्रेंड, इसमें अपना फोटो ऐड करेंगे तो उसके लिए यहाँ पर लेयर में जाएंगे। लेयर में जाने के बाद यहाँ पर मीडिया में जाएंगे और यहाँ से अपने फोटो को ऐड कर लेते हैं। तो फ्रेंड, मैं आपके जानकारी के लिए बता दूं कि मैं यहाँ पर जिस फोटो का यूज कर रहा हूं उसका हमने png पहले से निकाल कर रखा था। अगर आपको फोटो का png निकालना नहीं आता है तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाना है, वहां पर आपको एक वीडियो का लिंक मिल जाएगा, वहीं से आप देखकर सीख सकते हैं। तो फ्रेंड, यहाँ से हमने अपने फोटो को ऐड कर लिया है। ऐड करने के बाद हमें कुछ इस प्रकार से इसे जूम कर लेना है। देख सकते हो फ्रेंड, इसी प्रकार से आपको भी जूम कर लेना है। उसके बाद हमें लाना है कुछ इस प्रकार से इस साइड में इसे सेट कर देना है। सेट करने के बाद इसकी ड्यूरेशन को खींचकर हमें कुछ इस प्रकार से यहाँ पर एंड तक रख लेना है। अब फ्रेंड, इसमें अपना फ्लावर का png फोटो ऐड करेंगे तो उसके लिए यहाँ पर लेयर में जाएंगे। लेयर में जाने के बाद यहाँ पर मीडिया में जाएंगे और यहाँ से अपने फ्लावर वाले png फोटो को ऐड कर लेते हैं। तो फ्रेंड, यहाँ से हमने अपने png फोटो को ऐड कर लिया। ऐड करने के बाद यहाँ पर हमें स्प्लिट स्क्रीन पे जाना है और इसे हमें फुल स्क्रीन में कुछ इस प्रकार से कर लेना है। करने के बाद यहाँ से हमें बैक आ जाना है। देख सकते हो फ्रेंड, कुछ इस प्रकार से। अब फ्रेंड, इसमें अपना एक फ्लावर का png फोटो और ऐड करेंगे तो उसके लिए यहाँ पर लेयर में जाएंगे। लेयर में जाने के बाद यहाँ पर मीडिया में जाएंगे और यहाँ से अपने फ्लावर वाले png फोटो को ऐड कर लेते हैं। तो फ्रेंड, यहाँ से हमने ऐड कर लिया। उसके बाद हमें कुछ इस प्रकार से इसे छोटा कर लेना है। छोटा करने के बाद हमें लाना है कुछ इस प्रकार से यहाँ पर इस कोने के साइड में ऐसे करके सेट कर देना है। सेट करने के बाद यहाँ पर इसकी ड्यूरेशन को खींचकर हमें कुछ इस प्रकार से बढ़ा लेना है। देख सकते हो फ्रेंड, यहाँ पर आपको बढ़ा लेना है और यहाँ पर इसकी भी ड्यूरेशन को हमें कुछ इस प्रकार से बढ़ा लेना है। देख सकते हो फ्रेंड, इसी प्रकार से आपको भी बढ़ा लेना है। उसके बाद यहाँ से बैक आ जाना है और स्क्रॉल करके स्टार्टिंग पोजीशन पे आ जाना है। अब फ्रेंड, इसमें अपना इंस्टाग्राम पोस्ट का png फोटो ऐड करेंगे तो उसके लिए यहाँ पर लेयर में जाएंगे। लेयर में जाने के बाद यहाँ पर मीडिया में जाएंगे और यहाँ से अपने फोटो को ऐड कर लेते हैं। तो फ्रेंड यहाँ से हमने अपने फोटो को ऐड कर लिया। उसके बाद हमें कुछ इस प्रकार से लाना है, इस साइड में इसे सेट करना है। देख सकते हो फ्रेंड, इसी प्रकार से आपको भी रख देना है। रखने के बाद यहाँ पर हमें थ्री डॉट पर क्लिक करना है और इसे हमें सेंड टू बैक कर देना है कुछ इस प्रकार से। और इसकी ड्यूरेशन को खींचकर हमें कुछ इस प्रकार से यहाँ पर एंड तक रख लेना है। रखने के बाद यहाँ से हमें बैक आ जाना है और स्क्रॉल करके स्टार्टिंग पोजीशन पे आ जाना है। अब फ्रेंड इस फ्रेम में अपना फोटो ऐड करेंगे तो उसके लिए यहाँ पर लेयर में जाएंगे। लेयर में जाने के बाद यहाँ पर मीडिया में जाएंगे और यहाँ से अपने फोटो को ऐड कर लेते हैं। तो फ्रेंड आप चाहो जिस फोटो को यहाँ पर यूज कर सकते हो। तो फ्रेंड यहाँ से हमने अपने फोटो को ऐड कर लिया है। ऐड करने के बाद हमें कुछ इस प्रकार से लाना है, इस फ्रेम पर सेट करना है। सेट करने के बाद यहाँ पर हमें थ्री डॉट पर क्लिक करना और इसे हमें सेंड टू बैक कर देना है कुछ इस प्रकार से। और इसे हमें अच्छे से छोटा करके इस फ्रेम के अकॉर्डिंग अच्छे से इसे सेट कर लेना है। देख सकते हो फ्रेंड कुछ इस प्रकार से। उसके बाद यहाँ पर हमें क्रॉपिंग में आना है। क्रॉपिंग में आने के बाद हमें कुछ इस प्रकार से यहाँ पर दोनों साइड से काट लेना है। जो हमारा फ्रेम से बाहर एक्स्ट्रा पार्ट निकल रहा है उसे हमें कुछ इस प्रकार से क्रॉप कर लेना है। देख सकते हो फ्रेंड इसी प्रकार से आपको भी क्रॉप कर लेना है। उसके बाद यहाँ से हमें बैक आ जाना है कुछ इस प्रकार से और इसकी ड्यूरेशन को खींचकर हमें यहाँ पर एंड तक रख लेना है। देख सकते हो फ्रेंड। अब फ्रेंड इसमें अपना एक टेम्पलेट वीडियो ऐड करेंगे तो उसके लिए यहाँ पर लेयर में जाएंगे। लेयर में जाने के बाद यहाँ पर मीडिया में जाएंगे और यहाँ से अपने टेम्पलेट वीडियो को ऐड कर लेते हैं। तो फ्रेंड यहाँ से हमने अपने टेम्पलेट वीडियो को ऐड कर लिया है। ऐड करने के बाद यहाँ पर हमें स्प्लिट स्क्रीन पे आना और इसे हमें फुल स्क्रीन में कर लेना है। करने के बाद यहाँ से हमें बैक आ जाना है। उसके बाद यहाँ पर हम नीचे के साइड में आएंगे तो यहाँ पर हमें ब्लेंडिंग में आना है कुछ इस प्रकार से। देख सकते हो फ्रेंड। आने के बाद हमें यहाँ पर स्क्रीन कर देना है। स्क्रीन करने के बाद यहाँ से हमें बैक आ जाना है। तो फ्रेंड हमारा स्टेटस वीडियो कम्प्लीटली बनकर तैयार हो चुका है। तो चलिए फ्रेंड आपको थोड़ा सा प्ले कर कर दिखाते हैं। अब इसमें सॉन्ग आप अपने हिसाब से लगा सकते हो। तो सॉन्ग लगाने के लिए सिंपली आपको इस ऑडियो के सेक्शन में जाना है, यहीं से आप लगा सकते हो। तो फ्रेंड देख सकते हो हमारा स्टेटस वीडियो कुछ इस प्रकार से बनकर तैयार हुआ है। अब इसे अपने फोन में सेव करने के लिए यहाँ पर हमें इस एरो पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पर क्वालिटी आप अपने हिसाब से रख सकते हो और सेव पर क्लिक कर देना और आपका वीडियो सेव होना स्टार्ट हो जाएगा।